Now we come towards an introduction to the key learning areas and competencies. These key learning areas and competencies are actually incorporated in the ECEC curriculum in 2017. अब ये जो की Learning Areas हैं हमारे 2017 में, इसमें ये कहा गया कि कुछ ऐसी कॉम्पिटेंसीज या महारतें या स्किल्स हमें इस उम्र में बच्चों में ज़रूर पैदा करनी है और उनको एज ए गोल्स हमने सेट कर लिया। और हम ये चाहते थे कि जब बच्चे आठ साल की उम्र तक नियर प्राइमरी तक पहुँचें तो ये सारे स्किल्स, ये मैनर्स, ये सारी चीज़ें जो हैं वो उनके अंदर पैदा हो जाएं और उसको उन्होंने कॉम्पिटेंसीज का नाम दिया है। अब ये है कि इसके लिए ECEC teacher की ट्रेनिंग भी बहुत ज़रूरी है ताकि वो इन कॉम्पिटेंसीज को पैदा करने के लिए जो ज़रूरी महारतें हैं, स्ट्रैटेजीज़ हैं या सिचुएशंस हैं, अपॉर्चुनिटीज़ हैं, वो इस्तेमाल कर सके। तो अब ऐसा है कि जो करिकुलम हम बच्चों को हमने 2017 में बनाया था, उसमें हमने क्या किया कि हमने जो हमारे मेजर एरियाज़ थे उनके अंदर डिफरेंट कॉम्पिटेंसीज को वजाहत के साथ बयान कर दिया। मसलन हमें इस बात की ज़रूरत होती है ना कि कौन सा रवैया किस जगह पे हमने बच्चे के अंदर पैदा करना है, तो हम ये समझेंगे कि ये कॉम्पिटेंसीज या ये महारतें एक इस वक्त के अंदर जब हम इब्तदाई तालीम दे रहे होंगे, ECEC के जो है वो इम्प्लीमेंट कर रहे होंगे, तो हमें अपने बच्चों के अंदर ये ख़ास स्किल्स पैदा करनी है। तो हुआ ऐसे कि इस करिकुलम के अंदर जो हमारे मेजर एरिया थे उनमें से हर एक में तकरीबन पाँच से सात ऐसी कॉम्पिटेंसीज हैं जो लाजमन पैदा की जानी चाहिए। तो इसमें जो हम एरियाज़ को मेंशन करेंगे, पर्सनल एंड सोशल डेवलपमेंट, यानी बच्चे की अपनी development, language and literacy, basic mathematical concept, the world around us, कि दुनिया में क्या हो रहा है इसका भी उसको पता होना चाहिए, फिर उसकी अपनी हेल्थ, हाइजीन और सेफ्टी, और फिर ये कि उसके अंदर जो क्रिएटिविटी है वो बाहर आनी चाहिए, तो उसके लिए हमने क्रिएटिव आर्ट्स जो हैं उनको भी शामिल किया। अब ऐसा है कि बज़ाहिर ये बात करना बड़ी आसान है कि ये हमारे मेजर एरियाज़ हैं, तो वजाहत के लिए और बाकायदा इंडिकेटर्स बना दिए गए हैं हमारे असातिज़ा के लिए कि उन इंडिकेटर्स को सामने रखते हुए, मिसाल के तौर पर जैसे आगे हम डिस्कस करने जाएंगे कि हमारी जो पर्सनल लाइफ है वो क्या है। देखिए जैसे इसमें ग्रूमिंग शामिल हो सकती है, बच्चों की अपनी आ, अपने आप को समझते क्या हैं, अपने बारे में जानते क्या हैं, अपने बारे में उनका क्या ख्याल है, तो थोड़ी सी सेल्फ थिंकिंग भी इसके अंदर शामिल होनी चाहिए ताकि वो ये जान पाएँ कि उनकी अपनी हैसियत क्या है। ठीक है, ये वो चीज़ें हैं जो उसकी पर्सनल ग्रूमिंग का हिस्सा हैं। तो हम ये जो आपको यहाँ पे एरियाज़ नज़र आ रहे हैं, ये उनकी होलिस्टिक डेवलपमेंट के लिए बहुत से रिसर्चर्स और ऑथर्स ने सुजेस्ट किए हैं कि अगर हम एक वक्त में बच्चों की बर्थ से लेके आठ साल की उम्र तक इन सारे एरियाज़ पर अमल दरामद कर लें और उसको मुनासिब एक्टिविटीज़ के ज़रिए और मुनासिब इनपुट के ज़रिए वो कुछ सिखा लें जो हम चाहते हैं, तो वो एक मुकम्मल और अच्छे और मुआशरे का एक मुफीद शहरी के तौर पर एक अच्छा बालिग इंसान बन सकते हैं।